हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे नॉर्मल लेबर के बारे में। नॉर्मल लेबर क्या होता है, उसकी डेफिनेशन, उससे रिलेटेड कुछ terms and labour pain, true pain, false pain and labour की स्टेजेस कौन कौन सी होती हैं, इन सब के बारे में आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो uh, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो पूरा ज़रूर देखें। इसमें देखते हैं नॉर्मल लेबर की definition. Series of events through which the product of conception is expelled out from the womb of the mother through vagina to the outer world. इसमें क्या होता है, कॉन्सेप्शन का जो प्रोडक्ट होता है, मान लो फीटस या फिर नाइन मंथ के बाद हम कह सकते हैं कि पूरा बेबी बन जाता है। तो बेबी को मदर के वोम्ब से या हम कह सकते हैं मदर के यूट्रस से बाहरी एनवायरनमेंट में आने की जो सीरीज है या कह सकते हैं प्रोसेस है, उसको नॉर्मल लेबर कहते हैं। अब इसमें आगे हम देखते हैं कुछ टर्म्स जो कि नॉर्मल लेबर से रिलेटेड हैं। यूटोसिया, यूटोसिया होता है नॉर्मल लेबर, डिस्टोसिया होता है abnormal labour. Delivery, expulsion of foetus, foetus का बाहर आना डिलीवरी होता है। प्रीटर्म लेबर, प्रीटर्म लेबर हम बोलेंगे कि यदि less than thirty seven of week हैं जेस्टेशन पीरियड के, उससे पहले यदि लेबर पेन स्टार्ट हो रहा है या मतलब लेबर हो रहा है, डिलीवरी हो रही है, तो उसको प्रीटर्म लेबर बोलेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं labour pain. Labour pain two type का होता है, true pain and false pain. इसमें फर्स्ट हम देखते हैं true pain. Uterine contractions regular, जो यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं वो रेगुलर होते हैं। Frequency, interval and duration of contraction increase. जो कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी, इंटरवल, उनके बीच का जो गैप होता है वो, एंड ड्यूरेशन कितने टाइम तक कॉन्ट्रैक्शंस आ रहे हैं वो बढ़ जाएंगे, मतलब इंक्रीज हो जाएगा। एसोसिएटेड विद शो, शो क्या होता है, ब्लडी म्यूकस डिस्चार्ज, जो सर्विक्स का म्यूकस प्लग होता है वो बाहर निकल जाएगा, उसको बोलते हैं show. Progressive effacement and dilatation of cervix, cervix का इफेसमेंट एंड डायलिटेशन प्रोग्रेस पे होगा, मतलब इंक्रीज होता जाएगा। डिसेंट ऑफ प्रेजेंटिंग पार्ट, जो प्रेजेंटिंग पार्ट होता है फीटस का वो नीचे की तरफ खिसकेगा यूट्रस से, या फिर हम कह सकते हैं सर्विक्स से की साइड नीचे की तरफ आता जाएगा। बैग्स ऑफ फोर वाटर, जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है, एमनियोटिक मेम्ब्रेन होती है, वो बाहर सर्विक्स की साइड आके बैग लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है, जिसको बोलते हैं bags of fore water. Not relieved by enema और एनाल्जेसिक, जो ट्रू पेन होता है वो एनिमा से या फिर जो पेन रिलीव्ड मेडिसिन होती है उनसे रिलीफ नहीं मिलता है ट्रू पेन में। नेक्स्ट है false pain.
फॉल्स पेन क्या होता है? डल इन नेचर, ये बिल्कुल कम इंटेंसिटी वाला पेन होगा, बिल्कुल डल होगा, मतलब माइल्ड पेन होगा। Confined to lower abdomen and groin region. ये कहाँ से स्टार्ट? लोअर एब्डोमन, नीचे की साइड से पेन होगा एंड ग्रोइन रीजन में स्टार्ट होता है। No contraction of foetus, sorry no contraction of uterus, uterus में कॉन्ट्रेक्शंस नहीं आएँगे। यूजुअली रिलीव्ड बाई एनिमा और एनाल्जेसिक, एनिमा और एनाल्जेसिक से रिलीफ मिल जाता है फॉल्स पेन में। नॉट एसोसिएटेड विद सो, इसमें क्या होता है, जो म्यूकस प्लग होता है वो हटता नहीं है। No more formation of bag water, जो बैग ऑफ फोर वाटर बनता है वो भी नहीं बनता है। No dilatation of cervix, cervix का डायलेशन नहीं होता है। एंड इरेगुलर पेन, जो पेन होते हैं वो इरेगुलर होते हैं, ऐसे रेगुलर बेसिस पे नहीं होते हैं। तो ये नेक्स्ट हम देखते हैं stage of normal labour. Normal labour की कितनी स्टेज होती है और कौन सी स्टेज कितने टाइम तक की होती है और उनमें कौन सी प्रोसेस होती है, ये हम देखेंगे। इसमें देखते हैं stage first, onset of true labour pain to the fully dilatation of cervix. Stage first में क्या होता है, ट्रू लेबर पेन स्टार्ट होने से और सर्विक्स के फुली डायलेटेशन का जो टाइम होता है उसको बोलते हैं stage first. Also called cervical stage, इसको सर्वाइकल स्टेज भी बोल सकते हैं। प्राइमी में होती है ट्वेल्व आवर्स की एंड मल्टी में होती है सिक्स आवर्स की। प्राइमी मतलब प्राइमी ग्रेविडा, उसमें ट्वेल्व आवर की होगी एंड मल्टी ग्रेविडा में होगी सिक्स आवर की। अब हम देखते हैं जो स्टेज फर्स्ट होती है उसमें दो फेज होती है, latent phase and active phase. Latent phase होती है zero point three five centimetre per hour. इसमें क्या होता है, जो सर्विक्स के डायलिटेशन की जो रेट होती है वो zero point three five centimetre per hour से होती है। प्राइमी में लेटेंट फेज होती है एट आवर्स की एंड मल्टीग्रेविडा में होगी फोर आवर्स की। Up to three centimetre of dilatation. Latent phase कब तक होती है? जब तक कि सर्विक्स का तीन सेंटीमीटर तक डायलिटेशन हो जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं एक्टिव फेज, जो कि स्टेज फर्स्ट का ही पार्ट है। एक्टिव फेज प्राइमी ग्रेविडा में होती है वन सेंटीमीटर पर आवर। जो सर्विक्स के डायलिटेशन की रेट है वो प्राइमी ग्रेविडा में वन सेंटीमीटर पर आवर से होगी एंड मल्टी ग्रेविडा में होगी one point five centimetre per hour से। तो ये होती है लेटेंट और एक्टिव फेज, जो कि स्टेज फर्स्ट के पार्ट है। नेक्स्ट हम देखते हैं stage second, fully dilatation of cervix to expel out of foetus. Fully जो स्टेज सेकंड है वो सर्विक्स के फुल डायलेटेशन से लेके एंड फीटस के बाहर आने तक का जो टाइम होता है वो स्टेज सेकंड होती है। ये प्राइमी ग्रेविडा में टू आवर्स की होती है एंड मल्टी ग्रेविडा में थर्टी मिनट की होती है। इसके भी दो फ़ेज़ हैं, propulsive phase and expulsive phase. Propulsive phase क्या होता है? Fully dilatation to the descent of the presenting part. Cervix के फुल डायलिटेशन से लेके और जो प्रेजेंटिंग पार्ट है उसका आ, बिल्कुल नीचे की साइड डिसेंट होने तक का टाइम होता है वो होता है प्रोपल्सिव फ़ेज़। एक्सपल्सिव फ़ेज़ होगा bearing down efforts by the mother. Expulsive phase में क्या होता है कि मदर के द्वारा जो बियरिंग डाउन एफर्ट्स लगाए जाते हैं, मतलब जो जोर लगाया जाता है बेबी को बाहर निकालने के लिए और बेबी बाहर आ जाता है, उसको बोलते हैं एक्सपल्सिव फ़ेज़। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें स्टेज थर्ड। स्टेज थर्ड होता है expulsion of the fetus to expulsion of placenta. Fetus के बाहर निकलने के टाइम से लेके एंड प्लेसेंटा के बाहर आने तक का जो टाइम होता है उसको बोलते हैं स्टेज थर्ड। यूजुअली फिफ्टीन मिनट की होती है एंड एक्टिव मैनेजमेंट से यदि हम प्लेसेंटा को बाहर निकाल रहे हैं तो उसमें फाइव मिनट का टाइम लगता है। ये होती है स्टेज थर्ड। नेक्स्ट देखते हैं stage fourth, also called observational stage. Stage fourth जो सबसे लास्ट स्टेज होती है उसको ऑब्जर्वेशनल स्टेज बोलते हैं। Observation for one hour after birth. इसमें क्या होता है कि बेबी बर्थ हो गया है, मतलब बेबी फिटस बाहर आ गया है, उसके बाद एक घंटे तक मदर और फिटस को हम ऑब्जर्वेशन में रख रहे हैं, तो वो होती है स्टेज फोर्थ। ये सब था नॉर्मल लेबर के बारे में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।